आज की वीडियो आप लोगों के लिए लेके आई हूँ आपका कलर फेर करने के लिए और अगर आपकी स्किन पर कोई दाग दबे हैं चेरे पर तो वो भी साफ हो जाएंगे बहुत अच्छी रेमेडी है और जो इसमें निगीरियेंट्स पढ़ते हैं बहुत ही असानी से आप आपकी स्किन मर्क ग्लो लाती है तो बहुत अच्छी रेमेडी है इस वीडियो में बने रहेगा वीडियो को फुल वाच करिएगा मैं हुद्विंदर सल हमेशा कीतर अपने चैनल पर आप लोगों का स्वागत करती हूँ अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प आप पर कर दीजिए फिर वीडियो को लाइक लाइक विल्कुल फ्री का है कोई पैसा नहीं लगेगा जल्दी से करिए मैं ताकि जल्दी से रेमेडी स्टार्ट करूं हाँ तो चलिए बढ़ते हम सीधा रेमेडी की और रेमेडी में आपको तीन स्टेप करने हैं तीनों चमच रौ मिल्क लेना है और एक चमच उसमें हनी मिलाइए दोनों का अच्छे से मिक्स करिए और इससे अपने फेस की पांच मिनट के लिए मसाज करिए उसके बाद नॉर्मल पानी से अपने फेस को धो जीजिए उसके बाद जो सेकंड यूज करना है अपने लगाना है ट अप्लाई कर दीजिए उसके बाद आपको लगाना है पैक ये दो टिप्स वाप को बताएं हैं दोनों स्टेफ फॉलो करने के बाद में जो थर्ड आपको स्टेफ करना है वो करना है पैक का उसमें चाहिए आपको एक चमच रॉ मिल्क एक चुटकि उसमें हल्दी मिलाईएग और आदे चमच उसमें हनी मिलाईएगा इन तीनों को अच्छे से मिक्स करिए इंगिरियंट्स को और अपने फेस पर अपलाई कर दीजिए अगर आप ये तीनों स्टेप फॉलो करते हैं तो ये आपके फेस पर कमाल का ग्लो लाएंगे अगर स्किन पर किसी भी तरह के दाग धबे हैं जाए वो पिंपल्स के पड़े हो चाकि से सारे दूर हो जाएंगे बहुत अच्छा है मैं इसे परसनल भी यूज़ करती हूँ बहुत अच्छा रिजाल्ट आता है जरूर यूज़ करिएगा और फिर अपने लवली फीड़बैक कमें देकर मुझे जरूर बताईएगा मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अपना हमेशा की तरह ख्याल रखिएगा टेक केर बाबाई एवरीवन